Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। नाणम्माल और कमलाताल को यात्रा करना पसंद है। Goa जाने के लिए उन्हें ट्रेन पकड़नी है। दो सहेलियों के साथ यातायात के अलग-अलग साधनों का पता लगाए और जाने कि क्या वे स्टेशन समय पर पहुंच पाएगी। सुनते हैं कहानी नाणम्माल और कमलाताल की सड़क यात्रा। Original story Nanammal and Kamalathal travel by road by Pratham Books. कहानी लिखी है मेनका रमन, चित्रांकन सुशांत अहिरे, हिंदी में अनुवाद राजेश खर। कहानी का वाचन आसावरी दोशी। नाणम्माल और कमलाताल पक्की सहेलियां हैं। नाणम्माल योग सिखाती है, कमलाताल की इडली की दुकान है। नाणम्माल को कुंगफू फिल्में देखना पसंद है। कमलाताल सिर्फ मजाहिया फिल्में देखती है। नाणम्माल को देर करना जरा भी नहीं पसंद। कमलाताल कभी समय पर नहीं होती। पर एक चीज है जो दोनों को ही पसंद है, यात्रा करना। नाणम्माल और कमलाताल घूमने जा रहे हैं। ट्रेन सुबह साढ़े नौ बजे निकलेगी, देर मत करना, नाणम्माल ने कहा। नाणम्माल ने सामान बांधा और तैयार हो गई। साइकिल पर सवार होकर वो कमलाताल के घर पहुंची। उनको बस स्टैंड तक पहुंचाने के लिए ऑटो आया। क्या कमलाताल का सारा सामान उसमें आ पाएगा? अरे नहीं, गांव की बस तो खचाखच भरी हुई है, कमलाताल ने कहा। ऐसे तो हमारी ट्रेन छूट जाएगी। नाणम्माल रोने लगी। सब तुम्हारी गलती है। पालनी किसान अपनी बैलगाड़ी में वहां से गुजरा। मेरे पास एक उपाय है, कमलाताल खुशी से बोली। नाणम्माल और कमलाताल आखिरकार रेलवे स्टेशन के रास्ते चल पड़ी बैलगाड़ी में बैठकर। ये क्या, ट्रेन तो छूट रही है। क्या उन्होंने बहुत देर कर दी?
अरे नहीं नहीं, देर नहीं हुई।
हाँ, वाह, वैसे ये एक रोमांचक सफर था, नाणम्माल ने कहा। ये तो बस शुरुआत है, हम अभी Goa पहुंचे भी नहीं, कमलाताल ने कहा।
तो मुझे अब ये बताओ, स्टेशन पहुँचने के लिए नाणम्माल और कमलाताल ने ज़मीन पर चलने वाले यातायात के कौन कौन से साधन इस्तेमाल किए? तो कैसी लगी नाणम्माल और कमलाताल की सड़क यात्रा? उनकी और भी कई सारी यात्राएँ हैं, वो भी हम सुनेंगे अगली कहानी में। ऐसी और बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए Booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा। YouTube पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, धन्यवाद।